नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम करेंगे बात मर्दों के लिए। कुछ लोगों में वीर्य की कमी हो जाती है और वो अपने आप को नामर्द मानने लगते हैं। ये एक गलत बात है। नामर्दानगी एक सोच है, एक थिंकिंग है, क्योंकि सोच के साथ ही शरीर चलता है। अपने आप को आप मर्द समझेंगे तो आप अच्छे रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे। लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, अगर किसी भाई में स्पर्म काउंट की कमी हो गई है, स्पर्म की कमी हो गई है, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। बहुत से फार्मूले हैं आयुर्वेद में, ऐसे बिल्कुल सरल और नायाब फार्मूले मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। आप इन्हें अपनाएंगे, अपने जीवन को खुशहाल बनाएंगे। सबसे पहले आपको बरगद के फल छाया में सुखाकर इनका चूर्ण बना ले। गाय के दूध के साथ एक चम्मच चूर्ण खाने से वीर्य गाढ़ा होता है और शरीर बलवान बनता है। नंबर दो पे पका हुआ केला आप सुखा लें। सुखाने के बाद आप उसका भी चूर्ण बना लें और इस चूर्ण को भी एक चम्मच आप सुबह खाली पेट गाय के दूध के साथ प्रयोग करेंगे तो आपका शरीर बलिष्ठ होगा, वीर्यवान होगा, जो आपकी मैरिड लाइफ के लिए बहुत ही अच्छा होगा। नंबर तीन पे इमली के बीजों को लेकर छोटे छोटे टुकड़े कर लें, रात भर पानी में भिगो दें और सुबह उठकर इनको खाली पेट खाएं तो इससे भी वीर्य पुष्ट होगा और सुदृढ़ होगा। नंबर चार, चने के होल खाने से, यानी कि चने खाने से भी शरीर में वीर्य पुष्ट होता है और अच्छा होता है। नंबर पाँच, तीन ग्राम दालचीनी का चूर्ण रात को सोते समय गर्म दूध के साथ लेने से वीर्य में वृद्धि होती है, शरीर बलिष्ठ होता है और नपुंसकता खत्म होती है। दूध में घी मिलाकर पीने से सभी शुक्र दोष मिट जाते हैं, सभी वीर्य के दोष मिट जाते हैं। जिनको भी ये शिकायत है तो उनको कम से कम एक गिलास दूध के अंदर तीस से पचास ग्राम घी शुद्ध देसी मिलाकर पीना चाहिए, जिससे उनके वीर्य के सभी दोष खत्म हो जाएंगे और उनका शरीर बलवान होगा, उनके शरीर में वीर्य की वृद्धि होगी और नपुंसकता बिल्कुल खत्म हो जाएगी। काली मूसली का पाक बनाकर खाने से नपुंसकता बिल्कुल खत्म हो जाती है और उनकी टाइमिंग भी अच्छी खासी बढ़ जाती है। तीन मासे शतावर का चूर्ण दूध में डालकर उबाल लें, फिर इसमें मिश्री मिलाकर पीने से निर्बलता बिल्कुल खत्म हो जाती है। शरीर में पूर्ण रूप से वही उत्तेजना, वही संचार बिल्कुल आ जाता है। जिनको भी ये लगता है कि उनकी ताकत कम हो गई है, उनको अंजीर का सेवन करना चाहिए। अंजीर खाने से शरीर का बल बढ़ता है और वीर्यवान होता है। गीले अतीस को शक्कर तथा दूध के साथ मिलाकर पीने से शरीर का पुरुषार्थ में वृद्धि होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।